प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा है आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हम आपकी हिंदी व्याकरण के पाठ छह लिंग का अध्ययन करेंगे। बेटा, इस चित्र को ध्यान से देखो, इसमें कौन नज़र आ रहा है? लड़की। जी हाँ, ये एक लड़की का चित्र है। अब जरा दूसरे चित्र को देखो, इस चित्र में लड़का, ये एक लड़का है। इसी तरह से इस चित्र को देखिए, इस चित्र में आपको मोर नज़र आ रहा है। और अब जरा इस चित्र को देखिए, इसमें आपको मोरनी नज़र आ रही है। बच्चों, हमेशा याद रखना कि इस संसार में जितनी भी वस्तुएँ या प्राणी हैं, उनको दो भागों में बांटा जाता है, एक स्त्री जाति और दूसरा पुरुष जाति। यही हमारा लिंग कहलाता है। अर्थात लिंग किसे कहते हैं? लिंग जिन शब्दों से स्त्री जाति या पुरुष जाति का बोध हो, वो लिंग कहलाते हैं। मतलब बोध होना मतलब पहचान हो। जिन शब्दों से स्त्री जाति या पुरुष जाति की पहचान हो, वे लिंग कहलाते हैं। जैसे माता पिता, माता स्त्री जाति और पिता पुरुष जाति। मोर मोरनी, मोर पुरुष जाति और मोरनी स्त्री जाति। गाय बैल, गाय स्त्री जाति और बैल पुरुष जाति। अब बात करते हैं लिंग के प्रकार की। लिंग के कितने प्रकार होते हैं? अभी मैंने आपको बताया कि दो भागों में बांटा जाता है, तो इसका मतलब लिंग के दो प्रकार होते हैं, एक पुल्लिंग और दूसरा स्त्रीलिंग। पुल्लिंग किसे कहते हैं? बेटा, पुल्लिंग का अर्थ है पुरुष जाति से संबंधित, अर्थात पुरुष जाति की पहचान कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं। जैसे लड़का, आदमी, मोर, नौकर आदि। ये सभी हमें पुरुष जाति की पहचान कराते हैं, ये पुरुष जाति से संबंधित हैं। अब हम बात करते हैं स्त्रीलिंग की। स्त्रीलिंग किसे कहते हैं? यानी कि स्त्री जाति की पहचान कराने वाले शब्द। स्त्री जाति की पहचान कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं। जैसे लड़की, औरत, मोरनी, नौकरानी आदि। ये सभी हमें स्त्री जाति की पहचान कराते हैं। बेटा, एक और बात ध्यान रखने योग्य है। कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिन पर लिंग का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, अर्थात वो चाहे स्त्रीलिंग के साथ प्रयोग किए जाते हों या पुरुष जाति के साथ, पुल्लिंग के साथ, दोनों अवस्थाओं में समान ही रहते हैं। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे ऐसे कौन से शब्द हैं, तो चलिए हम कुछ उदाहरण देखते हैं। जैसे प्रधानमंत्री, अगर प्रधानमंत्री स्त्री है तब भी प्रधानमंत्री ही बोला जाएगा, और अगर पुरुष है तब भी प्रधानमंत्री ही बोला जाएगा। इसी प्रकार राष्ट्रपति, इंजीनियर, प्रोफेसर, मंत्री आदि। ये कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनमें लिंग का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, चाहे स्त्री हो या पुरुष, दोनों ही अवस्थाओं में ये एक जैसे ही, एक समान ही प्रयोग किए जाते हैं। आशा है आपको समझ में आ गया होगा। तो आज हमने क्या सीखा है? लिंग और उसके प्रकार। धन्यवाद।